आसानी से खेला एक रन के दिए और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का आनन्द उठा रहे है मिल गया विकेट वाह किस तेजी के साथ कैच पकड़ा है खेलाडी ने ऐसा लगा मानो बिजली के रफ्तार है इनके पास अपनी पारी के शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बास को बहुत ही बड़िया गेंबाजी का प्रदर्शन गेंबाज दुआरा बड़े शॉर्ट मारने के पहले बल्ले बास को पिछ पर थोड़ा समय बिताना होगा बल्ले का किनारा और ये गेंड नई रुपाएगी चार रन पिछ पर कितना परचिस मिलता है पावर प्ले की समापती कफटान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ट सिर्कल के बाहर रख सकते हैं आसानी से खेला एक रन के लिए खुबसूरत थ्रो बिल्कुल स्टम्स के उपर स्पिन गेंड बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग करते हैं ये वाह क्लीन बैक्स्विंग छेरन अंतिम ओवर्स के लिए विकेट्स को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा अच्छी गेर और आउट बिल्कुल टाइम ने करपाया बल्लिबाज इस विकेट्स की तलास थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से ये रही पारी की आखरी गेंद आपके सामने और याओ जाना होगा बिना खाता खुले फील्डिंग टीम पूरी तरह से तयार लग रही है आपर तेज गेंद बास को लाया गया है सब तयार इनिंग्स की पहली गेंद के लिए और ये मैक्सिमम गेंद जाएगी बाउन्डरी के उपर से चक्के के लिए किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महत्व पूर होते हैं वा क्या कड़क्स चॉट मारा है बैतर इंग बिट्विन दो वे के दोनों बल्लेबाज उनके बीच पूरी तरह से चुग गए बढ़िया केंद बाजी बल्लेबाज पिछली गेंद पर बड़े अनकमफर्टबल लगे बढ़िया बोलिंग बल्लेबाज को परभेज दिया गया है इसके साथ पावर प्लेबाज समाप्त हुआ आसानी से खेला एक रन के लिए सही जगा पे मौजुद तो थे मगर शायद सतर्क नहीं इससे कहते हैं अगुद कैच कैच अफ दो मैच की श्रेडी में इसे जरूर शामिल करना चाहिए बल्लेबाजों को अब बाउंडरी स्की आवश्कता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए बढ़िया शॉट और गेंज सीधी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई क्या बल्लेबाज फिर से बाउंडरी की कोशिश करेंगे चलो देखते हैं अधिया गेंज बिल्कुल कनेक नहीं कर पाए बल्लेबाज बल्लेबाज जरूर पिछली गेंज के बारे में सोच रहे हूंगे बहुत सुन्दर खूबसुरत शॉट चार रन के लिए ये रही पारी की आखरी गेंज आपके सामने अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा बहतरीन फील्डिंग और बोलिंग का प्रतरशन हमें देखने मिला यहां पर फील्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाथ देनी पड़ेगी